नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
हाल ही में एक्टर शरद केलकर ने एक पॉडकास्ट के दौरान बताया कि जब उन्होंने पहली बार संजय लीला भंसाली की फिल्म गोलियों की रासलीला रामलीला का सेट देखा था, तब वो चौंक गए थे। केलकर ने बताया कि ये उनके करियर की पहली बड़ी फिल्म थी और इससे पहले उन्होंने सिर्फ टीवी पर काम किया था। शरद केलकर बोले, जब मैंने पहली बार भंसाली का सेट देखा तो मुझे लगा कि ये इतना पैसा क्यों बहा रहे हैं। इससे पहले मैंने टीवी के लिए काम किया है तो मुझे उनका सेट देखकर लगा कि इतना सब करने की क्या ज़रूरत है, ये तो सरासर फिजूल खर्ची है। शरद ने आगे कहा, फिल्म देखने के बाद मुझे इस बात का एहसास हुआ कि सेट पर आखिर इतना खर्चा क्यों किया गया। फिल्म देखने के बाद मुझे समझ में आने लगा कि इसके पीछे भंसाली सर का क्या विजन था। शरद ने बताया, मुझे शुरुआती फिल्मों में से एक फिल्म थी रामलीला। फिल्म का सेट फिल्म सिटी में था और पहले दिन जब मैं सेट पर गया तो वहाँ करीब एक हज़ार लोगों की भीड़ थी। ये सारे लोग स्टूडियो में थे, इनके अलावा क्रू और एक्टर्स भी थे। हमारे पास रिहर्सल करने के लिए एक दिन से ज़्यादा का समय था। मेरे दिल में बार-बार ये बात आ रही थी कि कितने पैसे लगेंगे, कितने पैसे बहा रहे हैं ये लोग, इतने में तो मैं तेरह पंद्रह मिनट शूट कर लेता। जब शरद से ये पूछा गया कि क्या उन्हें कभी ऐसा लगा कि वो टाइम भी बर्बाद कर रहे हैं, इस पर शरद ने कहा, यह संजय सर का सेट मेरे लिए काफ़ी चौंका देने वाली बात इसलिए थी क्योंकि मैं टीवी से आया था, लेकिन अगर आप टाइम की बात करें तो नहीं, ऐसा नहीं है। जब फिल्म पूरी हो गई और मैंने इसे स्क्रीनिंग के दौरान देखा तो मैंने संजय सर को गले लगा लिया। मैंने उनसे कहा, अब मुझे बड़ी फिल्म और सेट का मतलब सही मायने में समझ आ गया है। मैं इस बात का क्रेडिट संजय सर को देना चाहता हूँ।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।